Best water purifier in India कौन सा है आपके लिए best water purifier? आपके लिए best water purifier वही है जहां पे आपका सबसे पहले पानी का टीडीएस कितना है। अगर वो ज़्यादा रहेगा तो आरओ, और अगर कम रहेगा तो यूवी water purifier रहेगा आपके लिए। ये बात आप जहन में डाल लीजिएगा, क्योंकि आरओ water purifier हर जगह नहीं चल सकता। अगर हर जगह चलने लगेगा तो आपका मेंटेनेंस काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देगा। ये मैंने पिछले वीडियो में भी कहा है। तो इसीलिए जहाँ पे ज़्यादा टीडीएस रहेगा वहीं पे आरओ water purifier, और जहाँ पे कम वाटर टीडीएस है 200 के नीचे है तो वहाँ पे यूवी water purifier ही लगेगा।